शिरडी के साईं बाबा, शिरडी के साईं बाबा, साईनाथ, एक महान संत, योगी और फकीर थे, जिन्हें उनके भक्त भगवान के रूप में पूजते हैं। उनका जन्म 28 सितंबर 1835 को महाराष्ट्र के पाथरी नामक गांव में हुआ था। साईं बाबा का वास्तविक नाम और जन्म स्थान अज्ञात हैं और उनके जीवन के शुरुआती सालों के बारे में बहुत कम जानकारी उपलब्ध है। साईं बाबा का मुख्य संदेश सबका मालिक एक था, जो कि उन्होंने हमेशा अपने भक्तों को सिखाया। उन्होंने हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों का सम्मान किया और अपने अनुयायियों को भी ऐसा करने की प्रेरणा दी। बाबा ने अपने जीवन का अधिकांश समय शिरडी गांव में बिताया और यहाँ उन्होंने कई चमत्कार किए, जिनसे लोग उन्हें दिव्य शक्ति के रूप में मानने लगे। साईं बाबा के प्रमुख सिद्धांत, श्रद्धा और सबूरी। बाबा ने हमेशा अपने भक्तों को श्रद्धा, विश्वास और सबूरी, धैर्य का पालन करने की सलाह दी। उनका मानना था कि भगवान पर विश्वास और धैर्य के साथ हर समस्या का समाधान हो सकता है। दान और सेवा। साईं बाबा ने अपने जीवन में हमेशा दूसरों की सेवा की और दान देने पर जोर दिया। उन्होंने अपने अनुयायियों को भी दूसरों की मदद करने और दान देने की शिक्षा दी। समानता और एकता। बाबा ने जाति, धर्म और संप्रदाय के भेदभाव को कभी महत्व नहीं दिया। उनके लिए सभी मनुष्य समान थे और उन्होंने हमेशा अपने भक्तों को समानता और एकता का पाठ पढ़ाया। साईं बाबा के प्रमुख चमत्कार, जल से दीप जलाना। एक बार जब मस्जिद में घी खत्म हो गया तो बाबा ने पानी से दीप जलाया। यह चमत्कार देखकर सभी लोग उनकी दिव्यता को मानने लगे। बीमारियों का इलाज। बाबा ने कई लोगों की गंभीर बीमारियों को अपने स्पर्श और आशीर्वाद से ठीक किया। भविष्यवाणी। बाबा ने कई बार अपने भक्तों को उनके भविष्य के बारे में सही जानकारी दी और उन्हें आने वाली समस्याओं से बचाया। साईं बाबा की समाधि। साईं बाबा का महासमाधि 15 अक्टूबर 1918 को हुआ था। उनकी समाधि शिरडी में स्थित है और यह स्थान आज भी लाखों भक्तों के लिए एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थान है। साईं बाबा की समाधि पर प्रतिदिन हजारों भक्त दर्शन करने आते हैं और उनकी कृपा प्राप्त करने की कामना करते हैं।